सर एक राजनेतिक मामला है चिराख पासवान वाला जब से उस पार्टी में दो फाड़ हुए है वो सीधा सीधा इल्जाम जदियू पे लगाते हैं कि इसके तीचे विधान सबाद चुनाओं की में जो रंजिश्टी वो आपने निकाली है कोई भूमिका नहीं है उनलों के आपस का मामला है लेकिन हम पर कुछ बोलता इसलिए कि पब्लिसिटी मिलती है हम लोग को कोई मतलब नहीं कभी देखा है कुछ बोले हैं और इसमें जो कुछ भी आपस का मामला है जो लोग बोलते हैं हम लोग इसमें कोई भूमिका नहीं है जो चाहे बोलें उससे हमने कोई मत्राले में इस वर जेडियों भी इस्षेदारी होगा क्या तो सब कुछ जिपेंड करेगा आप यहां पर मानिय पुर्धान मुंत्री जी जब भी करें क्या करें लिए उसके बारे वह कोई अभी जानकारी नहीं कि बैठक में आपके शामिल ह नहीं पूरे तर पर हम लोग अपने काम में लगे हुए और कोरोना वगर रहका तो जानते ही हैं हम लोग ने जिस तरह से इसके लिए लगातार काम किया है पिछले साल से काफी कम अब हो गया दूसरे दोर में और देश में किसमें स्थान पर जब किया वादी हमारी तीसरे स पर पूरे तोर पर सब जगा हम लोग लगे रहते हैं और भी दूसरा जो ज़रूरी काम है लोगों को मदद करना या डिफलप्मेंट का काम या आ गया है विन दिनों अब फ्लड का समय आ गया तो इन सब चीजों पर ध्यान देना हम लोगों का काम उसी में लगे रहते हैं लेकिन कई लोग कुछ कुछ बोलते रहते हैं तो लोगों की अपनी दिल्चस्पी है अपनी पॉब्लिसिटी के लिए हम लोगों के उसमें कोई दिल्चस्पी है सर कल से हम लोगों के ना भूमिका है ना उसमें हम लोगों का कोई उसमें इचाहत है कुछ रही है